नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Veda Classes पर UPPCS prelims mock test की सीरीज में बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम लोग ज्योग्राफी यानी कि भूगोल के Mock test अभी कर रहे हैं और हमारा यह बिल्कुल पहला ही चैप्टर है जिसमें भारत का भौगोलिक परिचय और भूगर्भिक संरचना के बारे में यहाँ पर हम लोग प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। और उम्मीद करता हूँ कि आपको जो प्रश्न मिल रहे हैं और ये आपके प्रश्न कुछ आपको नए लग रहे होंगे और काफ़ी इन्फॉर्मेटिव भी लग रहे होंगे। साथ ही साथ में इसके साथ में पॉलिटी की भी क्लासेस चल रही हैं, यानी कि Mock test पॉलिटी का भी चल रहा है, तो आप उसको भी देख सकते हैं। UPPCS prelims 2024 के नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, चाहे तो आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट में देख सकते हैं या कि फिर इसके सारे के सारे लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आई बटन पर दिए गए हैं, आप वहां से भी देख सकते हैं। तो हालांकि आज जो हमारी यह ज्योग्राफी की यह आज दूसरी क्लास है और इसके पहले हमने फिफ्टी क्वेश्चंस कर लिए थे और आज हम इसके आगे के लगभग पचास प्रश्नों को सॉल्व करने वाले हैं, या जितने भी हो सकेंगे उसको हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आपके जो सेशन है आधे आधे घंटे के सेशन है, तीस मिनट आपके बहुत ज़्यादा नहीं होते हैं। यदि आप तीस मिनट देते हैं तो आप बाकी बच्चों से काफ़ी आगे हो जाते हैं, क्योंकि ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न होने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं प्रश्नों की ओर। लेकिन आगे चलने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकॉन पर क्लिक करें, क्योंकि आपको यहाँ पर सभी तरह की क्लासेस यानी कि थ्योरी क्लासेस भी आपको यहाँ पर अवेलेबल हैं free of cost with PDF, PDF के साथ में, जो कि पीडीएफ आपको सभी की Mock test की और थ्योरी क्लासेस की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप से या WhatsApp Channel से मिल जाएगा, आप कहीं से भी उनको प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो साथ ही साथ में यहाँ पर आपको सारी क्लासेस, Mock test और एग्जाम्स अपडेट्स जो भी होती हैं आपको सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हो जाती हैं। ठीक है, साथ ही साथ में हमारा एक Let's Rank 1 नाम का चैनल है जिसमें कि सिर्फ और सिर्फ जी ए जी एस क्लासेस होती हैं, R O R O P C S level की जो क्लासेस हैं, pre plus mains combined classes हैं, तो आप उनको भी देख सकते हैं, वो भी क्लासेस आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाती हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आज के पहले प्रश्न पर। तो आज का पहला प्रश्न यानी कि इस सीरीज के इस चैप्टर का हमारा इक्यावनवा प्रश्न है, लेकिन आज के सेशन का हमारा पहला प्रश्न होने वाला है। तो प्रश्न दिया गया है, कश्मीर घाटी का निर्माण किस काल में हुआ था? सेनोजोइक काल, मेसोजोइक, नियोजोइक या प्लीस्टोसीन। तो जो कश्मीर घाटी है इसका निर्माण प्लीस्टोसीन युग में हुआ था। जैसा कि आप सबको पता है कि जो सबसे जो हमारे पूरा भौगोलिक इतिहास है या पृथ्वी की जो इसके पृथ्वी के विकास की जो पूरा इतिहास उसको कई सारे भागों में बांटा गया है, तो उसको भी आगे हम देखने वाले हैं।
तो कश्मीर घाटी का जो निर्माण है वह कैसे हुआ? प्लीस्टोसीन काल में कश्मीर घाटी का निर्माण हुआ था। ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न दिया यह इसी में देखते हैं, पहले इसका एक्सप्लेनेशन देख लेते हैं। दिया गया है, पृथ्वी की उत्पत्ति के बाद विशेष प्रकार के कई युग आए जिनमें विशेष प्रकार की शैलों का जमाव और जीवों का विकास हुआ था। पृथ्वी के इतिहास को सर्वप्रथम बड़े भागों में विभाजित किया गया जिसे ईऑन कहा जाता है। ठीक है, तो पृथ्वी का जो भी इसका डेवलपमेंट था या जो भी इसका विकास का जो इतिहास रहा है उसको सबसे बड़े भाग को ईऑन कहा जाता है। ईऑन को दोबारा से महाकल्प यानी कि एरा में, महाकल्प को कल्प में और फिर से कल्प को युग यानी कि काल में विभाजित किया गया है। ठीक है, तो इसके बारे में देखते हैं। जैसे यहाँ पर ये आपका पूरा दिया गया है कि किस तरह से पृथ्वी के विकास के इतिहास को यहाँ पर कैटेगराइज किया गया है। तो पहला है जो ईऑन है, जो कि बहुत बड़े भाग होते हैं यानी कि करोड़ों सालों के। तो ईऑन को दो भागों में, फेनरोजोइक और प्री कैम्ब्रियन में बांटा गया। फिर ईऑन को किस में बांटा गया? महाकल्प में। तो तीन महाकल्प हुए, जिसमें महाकल्प में पहला है सिनोजोइक, दूसरा मिसोजोइक, तीसरा पैलियोजोइक। फिर महाकल्प को कल्प में बांटा गया। तो कल्प में चतुर्थ कल्प, तृतीय कल्प, Cretaceous, Jurassic, Triassic, Permian, Carboniferous, Devonian, Silurian, Ordovician और कैम्ब्रियन युग, ये सारे आपके यहाँ पर कल्प में देखने को मिले। फिर कल्प को अगेन युग या इपोच में बांटा गया, जिसमें Holocene, Pleistocene, Miocene, Oligocene, Eocene और पैलियोसीन थे। ठीक है, इन सब के बारे में जो डिटेल आपको क्लास होगी वह let's rank one channel पर आपको मिली जाएगी। वहाँ पर इसमें थ्योरी में आपको डिटेल्स इसके बारे में बताया गया है। ठीक है, चलते हैं आगे अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्न में से किस चट्टान में जीवाश्म नहीं पाए जाते हैं? ऑप्शंस दिए गए हैं आर्कियन, धारवाड़ क्रम की चट्टानों में, कुडप्पा क्रम की चट्टानों में या गोंडवाना क्रम की चट्टानों में। ठीक है, तो पूछा गया कि किस, किस जीवा चट्टान में जीवाश्म पाए जाते हैं। ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ पर। तो जो आपका सही ऑप्शन होगा वह ऑप्शन नंबर डी होगा, गोंडवाना क्रम की चट्टानों में जीवाश्म पाए जाते हैं। क्योंकि जो गोंडवाना क्रम की चट्टानें हैं यह परतदार चट्टानें हैं और इन चट्टानों में मछलियों के और साथ ही साथ में कुछ रेंगने वाले जीवों के भी अवशेष प्राप्त हुए हैं। ठीक है, चलते हैं अगले प्रश्न पर। आज का तिरपनवा प्रश्न है, निम्न में से आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण चट्टानें कौन सी हैं? आर्कियन चट्टानें, धारवाड़ चट्टानें, कुडप्पा चट्टानें या फिर विंध्यन चट्टानें। तो आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण चट्टानों की बात करें तो आर्थिक दृष्टि से जो महत्वपूर्ण चट्टानें हैं वह धारवाड़ क्रम की चट्टानें हैं। और यह क्यों आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण है? क्योंकि धारवाड़ क्रम की चट्टानों में देश के जितने भी आपके बहुमूल्य खनिज पदार्थ या बहुमूल्य धातुएं पाई जाती हैं, जैसे कि सोना, मैंगनीज, तांबा, लोहा और अन्य प्रकार के जो भी खनिज पदार्थ होते हैं, वह ज़्यादातर धारवाड़ क्रम की चट्टानों में ही पाए जाते हैं। और इसीलिए जो धारवाड़ क्रम की चट्टानें होती हैं ये आर्थिक दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण चट्टानें होती हैं। चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दिया गया है, विश्व का सबसे पुराना मोड़दार पर्वत कौन सा है? ऑप्शन दिए गए हैं विंध्य श्रेणी, बी ऑप्शन है सतपुड़ा श्रेणी, सी ऑप्शन है अरावली श्रेणी और डी ऑप्शन है मैकाल श्रेणी। ठीक है, तो विश्व का सबसे पुराना मोड़दार पर्वत कौन से यहाँ पर दिया गया है? सही उत्तर होगा आपका अरावली श्रेणी। जो अरावली श्रेणी है यह विश्व की सबसे पुरानी पर्वतों में से एक है, कह सकते हैं कि सबसे पुरानी पर्वत श्रेणी है अरावली पर्वत श्रृंखला। और इसका जो विकास हुआ है धारवाड़ क्रम की चट्टानों से हुआ है। और ये जो धारवाड़ क्रम की चट्टान है तो मोड़ बार मोड़दार पर्वतों के बीच की तरह इसका विकास हुआ है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्न में से किस चट्टान का निर्माण जल निक्षेपों के द्वारा हुआ है? ऑप्शन दिए गए हैं, पहला गोंडवाना क्रम की चट्टान, बी ऑप्शन है विंध्यन क्रम की चट्टान, सी ऑप्शन है दक्कन ट्रैप और डी ऑप्शन है आर्कियन क्रम की चट्टान। तो यहाँ पर पूछा गया है कि चट्टान का निर्माण जल निक्षेपों के द्वारा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही होगा। जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं तो विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण जल निक्षेपों के द्वारा हुआ है और ये चट्टानें भी परतदार चट्टानें हैं। ठीक है, इसके पहले भी आपने कौन सी चट्टान देखा था कि जो गोंडवाना क्रम की चट्टानें भी आप देखे थे, तो गोंडवाना क्रम की चट्टानें भी परतदार चट्टानें थी और यहाँ पर विंध्यन क्रम की चट्टानें भी परतदार चट्टानें होती हैं। और ये जो चट्टानें हैं इनसे बलुआ पत्थर के निक्षेपों से बना हुआ है और ये जो बलुआ पत्थर है ये समुद्र से पाए जाते थे, समुद्र में जमा हुए थे और इन्हीं बलुआ पत्थरों से विंध्यन क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से कह सकते हैं कि जो विंध्यन क्रम की चट्टानें हैं इनका निर्माण जल निक्षेपों के द्वारा हुआ है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न दिया गया है, ज्वालामुखी क्रिया भारत में किस युग में हुई? ऑप्शन दिए गए हैं गोंडवाना युग में, बी ऑप्शन है विंध्यन युग में, सी ऑप्शन है धारवाड़ युग में और डी ऑप्शन है आर्कियन युग में। तो ज्वालामुखी क्रिया भारत में धारवाड़ युग में हुई थी। ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल सही होगा। ठीक है, धारवाड़ युग में याद रखिएगा जो भारत में ज्वालामुखी की क्रिया प्रारंभ हुई थी वह धारवाड़ युग से शुरू हुई थी। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न दिया गया है, बेसाल्टिक लावा का जमाव किन चट्टानों में मिलता है? गोंडवाना चट्टानों में, बी है दक्कन ट्रैप में, सी है धारवाड़ में और डी है कुडप्पा में। तो जो बेसाल्टिक लावा है वह दक्कन ट्रैप की चट्टानों में मिलता है और जो दक्कन पठार है, बेसिकली जो पूरा दक्कन का पठार है यही बेसाल्टिक अवशेषों से ही मिलकर बना हुआ है। ठीक है, और जो दक्कन ट्रैप है तो इसका निर्माण क्रेटेशियस युग में हुआ था और इसके क्षेत्र में जो यह कह सकते हैं कि ज्वालामुखी उद्भेदन से इस क्षेत्र का निर्माण हुआ। ज्वालामुखी उद्भेदन से जो लावा निकलता है उस लावा के द्वारा बनने वाले बेसाल्ट से इसका निर्माण हुआ, इसलिए इसे बेसाल्टिक लावा का जमाव की वजह से दक्कन ट्रैप का निर्माण माना जाता है। अगला प्रश्न दिया गया है, प्रायद्वीपीय भाग पर दरारों तथा भ्रंशों का निर्माण किस युग में हुआ था? धारवाड़ युग में, कुडप्पा युग में, गोंडवाना युग में या फिर विंध्यन युग में? तो जो प्रायद्वीपीय भाग पर दरारों तथा भ्रंशों का निर्माण हुआ वह गोंडवाना युग में हुआ था। और जो गोंडवाना क्रम की चट्टानें हैं इनके बारे में यदि बात करें तो गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण कार्बोनिफे जो कार्बोनिफेरस युग है उसके उसमें हुआ था ज़्यादातर, और कार्बोनिफेरस से लेकर जुरासिक के बीच में गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ था। ठीक है, तो दरारों और भ्रंशों का निर्माण भी गोंडवाना युग में हुआ था। और जो गोंडवाना युग है वह कब से कब चलता है? कार्बोनिफेरस से लेकर जुरासिक तक चलता है। और कोयला वगैरह भी गोंडवाना युग की चट्टानों में ही पाया जाता है। अगला प्रश्न दिया गया है, निम्न में से द्रविड़ियन युग की चट्टानें कौन सी हैं? विंध्यन क्रम की चट्टानें, दक्कन ट्रैप्स की, ए और बी दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो यदि द्रविड़ियन युग की चट्टानों की बात करें या द्रविड़ियन समूह की चट्टानों की बात करें तो विंध्यन क्रम की चट्टानें और दक्कन ट्रैप की चट्टानें दोनों ही चट्टानें द्रविड़ियन युग से संबंध रखती हैं। ठीक है, दोनों ही चट्टानें द्रविड़ियन द्रविड़ियन युग से संबंध रखती हैं, इसलिए यहाँ का जो सही उत्तर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर सी, उपयुक्त दोनों ही चट्टानें यानी कि विंध्यन क्रम की चट्टानें और दक्कन ट्रैप की चट्टानें, ये दोनों ही द्रविड़ियन युग से संबंध रखती हैं। ठीक है, और इनका निर्माण यानी कि विंध्यन और दक्कन का निर्माण कब हुआ? कैम्ब्रियन युग में हुआ था। यह भी आपको ध्यान रखना है, कैम्ब्रियन युग में इन दोनों ही चट्टानों का निर्माण हुआ था। अगला प्रश्न है, आधार सममित की उपमा किसे दी गई है? आर्कियन समूह को, गोंडवाना समूह को, कुडप्पा समूह को या धारवाड़ समूह को? तो जो आधार सममिति की उपमा है वह आर्कियन समूह को दी जाती है। ठीक है, और यदि चट्टानों में बात करें तो आर्कियन समूह की चट्टानें सबसे प्राचीन चट्टानें होती हैं और इन्हीं चट्टानों के आधार पर बाकी की जो चट्टानें हैं उनका धीरे धीरे विकास होता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर कौन सा हुआ? आर्कियन समूह की चट्टानें। इसके बाद अगला प्रश्न दिया गया है, भारत का रूर प्रदेश किसे कहा गया है? मालवा का पठार, छोटा नागपुर का पठार, कश्मीर घाटी या उत्तर का मैदान? तो भारत का रूर प्रदेश है जिसे छोटा नागपुर का पठार है, इसे भारत का रूर प्रदेश कहा जाता है। और यह जो पठार है तो पूर्वी भारत में स्थित है और यह जो पठार है पूरी तरह से खनिज संसाधनों से पूरी तरह से संपन्न पठार है, यानी कि बहुत ज़्यादा यहाँ पर खनिज पदार्थ पाए जाते हैं, जिसकी वजह से रूर क्षेत्र भी कहा जाता है या भारत का रूर क्षेत्र भी कहा जाता है। अगला प्रश्न है, भारतीय पुराण समूह की शैलें यूरोपियन भूगर्भिक इतिहास के किस युग का प्रतिनिधित्व करती हैं? एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय पुराण समूह की, किसके पुराण समूह की जो शैलें हैं ये यूरोपियन भूगर्भिक इतिहास के किस युग का प्रतिनिधित्व करती हैं? ऑप्शंस दिए गए हैं, मीसोजोइक युग, बी ऑप्शन है पूरा कैम्ब्रिक, सी है प्रोटेरोजोइक प्रोटेरोजोइक और डी है कैम्ब्रियन युग। तो जो पुराण समूह की शैलें हैं यह प्रोटेरोजोइक युग का प्रतिनिधित्व करती हैं, यानी कि जो यूरोपियन भूगर्भिक इतिहास है और भारतीय पुराण समूह है ये दोनों प्रोटेरोजोइक युग के समान मानी जाती हैं। ठीक है, तो प्रोटेरोजोइक युग है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दिया गया है, साकार नितल प्रसरण सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? साकार नितल प्रसरण प्रसरण और ये जो साकार नितल नितल प्रसरण था, इसी में बताया गया कि किस तरह से जो पूरा आपका पेंजिया था वह किस तरह से पूरी पूरी तरह से पेंजिया और पैंथलासा था, उनका क्या क्रम रहा और किस तरह से इनमें प्रसरण की पूरी की पूरी प्रक्रिया हुई। तो साकार नितल प्रसरण किसके द्वारा बताया गया? ऑप्शन दिए गए हैं अल्फ्रेड वेगनर के द्वारा, हैरी हेस के द्वारा, हिकेटियस के द्वारा या कोबर के द्वारा। तो जो साकार नितल प्रसरण है वह है हैरी हेस के द्वारा बताया गया था, प्रोफेसर हैरी हेस के द्वारा इसके बारे में बताया गया था। अगला दिया गया, अगला प्रश्न है, भूसन्नति सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया है? ऑप्शंस दिए गए हैं हैरी हेस, बी है अल्फ्रेड वेगनर, सी है कोबर और डी है इरेस्टोस्थनीज। तो भूसन्नति जो सिद्धांत है यह कोबर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। ठीक है, और हिमालय के निर्माण के संबंध में भी कोबर ने यह सिद्धांत प्रतिपादित किया था और कोबर ने कहा था कि जो भूसन्नति है यह पर्वतों का पालना है। ठीक है, तो जो भूसन्नति है यह किसके द्वारा? कोबर के द्वारा यह सिद्धांत प्रतिपादित किया गया था। तो कोबर ने ही भूसन्नतियों को पर्वतों का पालना कहा है। तो पर्वतों का पालना किसे कहा जाता है? भूसन्नतियों को पर्वतों का पालना कहा जाता है। अगला प्रश्न है, हीरे की खानों के लिए विख्यात पन्ना किस क्रम की शैलों से संबंधित है? जो हीरे की खानें हैं यह मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में पाई जाती हैं, या कह सकते हैं कि भारत का लगभग लगभग पूरा हीरा या सबसे ज़्यादा हीरा देश का मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में ही उत्पादित किया जाता है। तो यहाँ पर जो चट्टानें पाई जाती हैं वह किस शैल हैं, किस प्रकार की शैलें हैं? कुड़प्पा क्रम की चट्टानें हैं या विंध्यन क्रम की हैं या गोंडवाना क्रम की या धारवाड़ क्रम की? तो जो हीरों की खानों के लिए विख्यात पन्ना है यह विंध्यन क्रम की चट्टानों में पाया जाता है और विंध्यन क्रम की चट्टानें परतदार चट्टानें हैं, यह आपने जान ही लिया है। और साथ ही साथ में इनका जो निर्माण हुआ यह जल निक्षेपों के द्वारा हुआ था। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला प्रश्न दिया गया है, भारत की वर्तमान स्थलाकृति किस युग में सुनिश्चित हुई है? ऑप्शंस दिए गए हैं कैम्ब्रियन युग में, बी है कार्बोनिफेरस युग में, सी है पूरा कैम्ब्रियन युग में, डी है प्लीस्टोसीन युग में। तो जो भारत की वर्तमान स्थलाकृति है यह प्लीस्टोसीन युग में सुनिश्चित हुई थी, यानी कि जो भारत का वर्तमान आकार है यह प्लीस्टोसीन युग में बना था।
तो ऑप्शन नंबर डी आपका यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा, प्लेस्टोसीन। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। आपका प्रश्न नंबर सड़सठ है, सिक्सटी सेवन, कैम्ब्रियन पूर्व महाकल्प की चट्टानें किस पर्वत श्रेणी में पाई जाती हैं? ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है पश्चिमी घाट में, बी ऑप्शन है गोंडवाना क्रम में, सी ऑप्शन है अरावली में और डी ऑप्शन है शिवालिक में। तो जो कैम्ब्रियन पूर्व महाकल्प, महाकल्प की जो चट्टानें हैं वह अरावली श्रेणी में पाई जाती हैं। और यदि अरावली श्रेणी की बात करें तो अरावली भारत के पश्चिमी भाग राजस्थान में स्थित एक पर्वतमाला है और यह राजस्थान से चलकर दिल्ली तक पहुंचती है, ठीक है। और यह अरावली संसार की विश्व की सबसे प्राचीनतम पर्वतमाला है, ठीक है। तो इसका जो सही उत्तर होगा वह चट्टानें किस पर्वत श्रेणी में आती हैं, अरावली पर्वत श्रेणी की, यह उसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न दिया गया है, कोयला किस शैल समूह द्वारा उत्पादित होता है? ऑप्शंस दिए गए हैं विंध्यन, बी है गोंडवाना, सी है धारवाड़ और डी है कुडप्पा। तो जो कोयला है इसके पहले भी आपको हमने किसी प्रश्न में बताया, यह किसमें, गोंडवाना शैल समूह में यह पाया जाता है। और जो गोंडवाना शैल समूह होते हैं इसमें मृत जीवाश्मों द्वारा जो खनिज पदार्थ निर्मित होते हैं बेसिकली वही कोयला होते हैं, ठीक है। जो करोड़ों अरबों सालों में बहुत ज़्यादा प्रेशर और बहुत ज़्यादा टेम्परेचर की वजह से परिवर्तित होते गए और कोयला में ये बनते गए। अगला प्रश्न है, भूकंपों की सर्वोत्तम व्याख्या हिमालय एवं गिरिपात के सहारे किस संदर्भ में की जाती है? ऑप्शंस दिए गए हैं, पहला है हिमालय की युवावस्था के संदर्भ में, बी है प्लेट विवर्तनिकी के संदर्भ में, सी है प्लेटों के अभिसरण के संदर्भ में और डी है कमजोर चट्टानों के संदर्भ में, ठीक है। तो भूकंपों की सर्वोत्तम व्याख्या हिमालय एवं गिरिपथ के सहारे किसमें की जाती है? ऑप्शन नंबर सी है प्लेटों के अभिसरण के संदर्भ में की जाती है, ठीक है। और इस सिद्धांत के, इस सिद्धांत के अंतर्गत यदि बात करें तो जो लाखों वर्षों का समांतराल रहता है उसमें विवर्तनिक प्लेटें विस्थापित हो जाती हैं और उस विस्थापन की वजह से जो घर्षण ऊर्जा उत्पन्न होती है तो घर्षण ऊर्जा के उत्सर्जन से जो दबाव होता है जिसकी वजह से भूकंप होता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी आपका यहाँ पर बिल्कुल सही होगा, प्लेटों के अभिसरण के संदर्भ में होता है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न नंबर सत्तर है, कुडप्पा शैल समूह किस समूह में संदर्भित है? ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है सेमरी, बी है पापाघानी, सी है सासेर और डी है चंपानेर। तो यहाँ पर जो कुडप्पा शैल समूह है वह पापाघानी से संदर्भित है, ठीक है। पापाघानी सीरीज, ये सारी की सारी शैलों की सीरीज हैं। तो जो कुडप्पा शैल समूह है यह किसमें, पापाघानी शैल समूह में स्थापित है या सीरीज में संदर्भित करती है। तो ऑप्शन नंबर बी आपका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है, प्री कैम्ब्रियन चट्टानों के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है इनमें जीवाश्मों के अवशेष नहीं मिलते हैं, बी है नीस, शिस्ट, ग्रेनाइट, चर्ट आदि इन चट्टानों के उदाहरण हैं, और सी हैं ये चट्टानें अत्यधिक कायांतरित हो चुकी हैं, और डी है उपरोक्त में से कोई नहीं। यानी कि यहाँ पर जितने भी प्री कैम्ब्रियन चट्टानों के संबंध में जो भी कथन दिया गया है वह सभी कथन सत्य हैं, तीनों ही कथन यहाँ पर सत्य हैं। तो ऑप्शन नंबर डी आपका सही उत्तर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई भी कथन असत्य नहीं दिया गया है। अगला प्रश्न दिया गया है, धारवाड़ क्रम की चट्टानों का उदाहरण है कौन सी? नल्लामलाई श्रेणी, चित्रदुर्ग और शिमोगा, सी ऑप्शन है शिमोगा और स्पीति, और डी ऑप्शन है दिल्ली श्रेणी। तो जो धारवाड़ क्रम की चट्टानें हैं इसका जो उदाहरण है वह चित्रगुप्त, चित्रदुर्ग और शिमोगा चट्टानें हैं। ठीक है, तो धारवाड़ क्रम की जो चट्टानें हैं इसका उदाहरण चित्रगुप्त, चित्रदुर्ग और शिमोगा है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही उत्तर होगा। इसके बाद चलते हैं अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न दिया गया है, भारत में स्थित निम्न संरचनाओं का प्राचीन से लेकर नवीनतम की ओर क्रम क्या है? यानी कि सबसे प्राचीन, इसमें से सबसे प्राचीन कौन सी चट्टानें हैं और सबसे बाद की कौन सी हैं? तो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला दिया गया है विंध्यन, गोंडवाना, धारवाड़ और कुडप्पा, बी है कुडप्पा, धारवाड़, गोंडवाना और विंध्यन, सी है धारवाड़, कुडप्पा, विंध्यन और गोंडवाना, डी है धारवाड़, कुडप्पा, गोंडवाना और विंध्यन। तो इसमें से जो सबसे प्राचीन है वह सबसे प्राचीन कौन सी है? धारवाड़ समूह सबसे प्राचीन है। ठीक है, जब धारवाड़ समूह सबसे प्राचीन है तो पहला और दूसरा तो ऑलरेडी ही चला जाता है। उसके बाद धारवाड़ के बाद कुडप्पा आता है। ठीक है, तो इन दोनों में इन दोनों में से कोई आंसर होगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो सही उत्तर होगा वह होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, क्योंकि धारवाड़ के बाद कुडप्पा, कुडप्पा के बाद विंध्यन और विंध्यन के बाद गोंडवाना सीरीज आती है। ठीक है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। फिर चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। भारत में आद्यकल्प में पहली ज्वालामुखी कहाँ घटित हुई थी? ऑप्शंस दिए गए हैं राजस्थान की अरावली पहाड़ियों पर, बी है बिहार की कैमूर पहाड़ियों पर, सी है बिहार की राजमहल पहाड़ियों पर और डी है बिहार की डालमा पहाड़ियों पर। तो ऑप्शन यहाँ पर जो दिया गया है उसमें सही उत्तर होगा बिहार की डालमा पहाड़ियों पर, ऑप्शन नंबर डी होगा। तो जो भारत में आद्यकल्प में सबसे पहले ज्वालामुखी बिहार की डालमा पहाड़ियों पर हुई थी। इसके बाद चलते हैं आज के अंतिम प्रश्न पर। आज का अंतिम प्रश्न है, गोंडवाना क्रम की चट्टानें कहाँ पाई जाती हैं? तो ऑप्शन दिए गए हैं दामोदर घाटी में, बी है नर्मदा घाटी में, सी है सोन घाटी में और डी है संपूर्ण दक्षिण भारत में। तो जो गोंडवाना क्रम की चट्टानें हैं यह दामोदर घाटी में पाई जाती हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही होगा। ठीक है, और इसमें से दामोदर एवं गोदावरी घाटियां हैं। तो आज के सेशन में इतने ही।
मिलते हैं आपसे अगले सेशन में, जिसमें इसकी आगे के 25 क्वेश्चंस आपको अगले सेशन में मिल जाएंगे। ठीक है, उसके बाद फिर हम आगे के चैप्टर करते रहेंगे। तो यदि आपको सेशन पसंद आया हो तो सेशन को, वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।